हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ दोस्तों, अगर आप लोग का bank account SBI bank में है और अगर आप लोग अपना NPCI प्लस डीबीटी से bank account को लिंक करवाना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं या फिर कैसे चेक करें कि मेरा NPCI प्लस डीबीटी से कौन सा बैंक खाता लिंक है, सब कुछ मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। सबसे पहले आप लोगों को किसी भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, सर्च बॉक्स में SBI लिख देना है। लिखने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे फर्स्ट में देखने को मिलेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये वाले पे फर्स्ट वाले पे आप लोग क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप लोग क्लिक करते हैं आपके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल खुल जाता है। यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल रहा है कुछ इस तरह करके, ठीक है।
इस तरह करके कुछ
उसके बाद दोस्तों आप लोग जैसे ओपन कर देते हैं यहाँ पे आप लोग को सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप लोग को नीचे में लिखा होगा Aadhaar seeding service BASE, तो सिंपली हमें इसी पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
स्क्रॉल डाउन यहाँ लिखा होगा Aadhaar आधार सीडिंग सर्विस
जैसे दोस्तों हम इस पर क्लिक कर देते हैं हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है जहां हमें कुछ इस तरह करके इंटरफेस देखने को मिल जाती है।
इस पर क्लिक करने के बाद सामने ओपन होगा, जहाँ पे आपको
अब दोस्तों यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, कौन कौन सा आप लोग को डॉक्यूमेंट लगने वाला है, कैसे क्या करना है।
आपको मिलेगा
तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताया गया है, स्टेप वन में स्टेप टू सब कुछ आप लोग को बताया गया है।
काम दोस्तों ये वाला लीजिएगा यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताया गया है।
तो सब कुछ सही से आप लोग को पढ़ लेना है, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों ये वाले यहाँ पे
और पढ़ने के बाद यहाँ पे जो स्टेप वन में जो आप लोग को लिंक दिख रहा है, इस लिंक पे आप लोग को सिंपली क्लिक कर देना है।
क्लिक करते हैं आपके सामने ऐसा करके
जैसे इस पर क्लिक करते हैं आप लोग को यहाँ पे कुछ यहाँ पे पढ़ने के लिए आपको ये बताया जाता है, आप लोग सही से इसको पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा।
आ जाएगा। इसको पढ़ लेना और पढ़ने के बाद दोस्तों यहाँ पढ़ना है, ये वाले पे क्लिक करना है, आपको प्रोसेस कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे सिंपली प्रोसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है, ठीक है, जो आप लोगों को कुछ इस तरह करके इंटरफेस देखने को मिल जाता है, ठीक है।
दोस्तों कुछ इस पेज दोस्तों आपके सामने
अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग को देखने को मिला कुछ इस तरह के पेज ओपन हो गया है।
ओपन हो गया है। स्क्रॉल डाउन यहाँ आप
अब हमें यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे कंज्यूमर का आप लोग को देखने को मिल रहा है, उसके सामने में एक प्लस का आइकन दिख रहा है, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है।
कर देना जैसे आप
जैसे आप लोग प्लस के आइकन पे क्लिक कर देते हैं यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा लिखा होगा Bharat Aadhaar seeding enable BASE, ठीक है।
लोग को इनेबल
तो सिंपली हमें इसी के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों इस पर जैसे ही हम लोग क्लिक कर देते हैं हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है, जहां हमें ये पूछ रहा है, यहाँ पे आपसे मांग रहा है आधार नंबर, जो आपका आधार नंबर है उसको आपको यहाँ पे फिलअप करना है।
तो आपके सामने यहाँ ओपन हो गया है, जहाँ आप लोगों आधार नंबर देना है।
कैप्चर यहाँ पे दिया है, इस कैप्चर को इस बॉक्स में फिलअप कर दीजिएगा।
कैप्चर कोड को यहाँ पे कैप्चर देना है, ठीक है।
सिंपली चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
सिंपली चेक स्टेटस कर दीजिएगा, ठीक है।
तो इस पर जैसे हम लोग क्लिक करते हैं, पहले मैं इसको भर लेते हैं, ठीक है।
दोस्तों ओ टी पी दीजिएगा, सिंपली
अब उसके बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरह के पेज ओपन हो जाता है, जहां हमें यहाँ पे आपके नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी को देखकर यहाँ पे हमें सिंपली सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
आएगा।
अब क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने ही कुछ ऐसा करके पेज ओपन हो गया है, स्टेटस आप लोग को देखने को मिल रहा है, जहां आपके यहाँ पे ऊपर में आधार नंबर आपके लास्ट वाला देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप लोग का एक्टिव देखने को मिल रहा है, ठीक है।
लास्ट ठीक है।
और यहाँ पे आपका जिस तारीख में आप N P C I plus D B T से लिंक करवाए हैं वो भी आप लोग को यहाँ पर तारीख देखने को मिल रहा है, 2016 में मैंने कराया, ठीक है। और यहाँ पे आपका दिखा रहा है कि आपका कौन सा बैंक अकाउंट मतलब N P C I plus D B T से लिंक है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे करके आप लोग भी चेक कर सकते हैं। और आप लोग को लिंक करवाना है दोस्तों तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल रहा है जहाँ मैपिंग स्टेटस लिखा है यहाँ पे एक्टिव दिख रहा है, ठीक है। अगर एक्टिव यहाँ पे नहीं रहेगा, अगर एक्टिव है तो मतलब आप लोग का N P C I plus D B T से लिंक हो गया है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इनएक्टिव शो होता है तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आपका बैंक खाता N P C I plus D B T से तो लिंक हो गया है, बट आपका क्या है कि बैंक खाता डीएक्टिवेट है। तो इसके लिए आपको पहले बैंक में जाकर एक के वाई सी फॉर्म को भरना है, भर के वहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। जब आपका बैंक चालू हो जाएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे मतलब एक्टिव शो हो जाएगा, ठीक है। अब आपके मन में एक सवाल उठता होगा कि मैं ऑनलाइन कैसे N P C I plus D B T से लिंक करें, तो ये दोस्तों मैं आपको ये बता दूँ, यहाँ पे ऑनलाइन में कोई भी सर्विस अवेलेबल नहीं है, तो आप लोग को जाकर बैंक ही जाकर आप लोग को N P C I plus D B T से लिंक करवाना है, ठीक है। और दोस्तों जहाँ पे आपका बैंक है वहीं पे जाना है, वहाँ से आप लोग को N P C I plus D B T का एक फॉर्म मिलेगा, वहाँ से आप लोग को फॉर्म को भर कर सबमिट कर देना है और उसके बाद आप लोग को N P C I plus D B T से लिंक हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। Okay bye friend.